हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने IQZ7S Android माइल फोन में आप जो है draw C to launch dialer setting को अपने use कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये draw C to launch dialer setting जो है कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में हम आपको detail में जानकारी देने वाला हूं त चलिए आप ये वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page open करना है ठीक है setting page को open कीजिए setting page में आपको नीचे ये option मिलेगा shortcut and accessibility इस option को select करना है इसके अगले page में आपको ये option मिलेगा smart wake इसे से सलेक्ट करना है अब इसके अगले page में आप आपको ये button दे रखा है इस button को आपको tap करना है तो ये button आपका blue color में on हो जाएगा अब ये draw c to launch dialer setting जो on होने के बाद इस setting कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ देखिए दोस्तों जब भी आपके mobile phone की screen off होगी ठीक है जब भी off होगी तो आपको करना क्या है screen क आपको alphabet का जो c letter होता है उसे आपको draw करना है इस तरीके से इस से क्या होगा आपके phone में जो dial pad होगा वो आपका direct open हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर अगर आपने phone पे screen lock लगा रखा है तो उसे आपको पहले enter करना है तो देखिए सामने dial pad दिखाई देगा ये आप देख सक जिससे आप तुरंत number dial कर सकते हैं ठीक है तो इस setting जो इस तरीके से काम करती है आपकी draw see to launch dialer अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके phone में इसके लिए करना है कि आपको setting page का ये जो mobile phone का setting page है इसे आपको फिर से open करना है starting से ठीक है setting page में आ पर आपको spelling mistake नहीं करनी है अगर आप यहाँ पर spelling mistake करेंगे तो आपको नीचे ये option दिखाई नहीं देंगे इस बात का भी आपको ध्यान रखना है तो चली वीडियो को आगे continue करते हैं आपको नीचे ये option बिल जागा draw see to launch dialer इसे select करना है इससे क्या होगा आपका phone आपको directly सेटिंग में लेकर आजागा और इस सेटिंग को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस सेटिंग को ढूंड़ने का आपके mobile phone में